Hello students, welcome to Unacademy studios Let's Crack Foundation and NTSE। आप सब बच्चों का स्वागत है यार। ये जो चैप्टर है Sound जो है ICSE बोर्ड का, मैं आप लोग को ये चैप्टर पढ़ा रहा हूं। पिछले तीन दिन में मैंने Sound के तीन पार्ट आप लोग के सामने रिलीज किए। इन पार्ट्स के अंदर मैंने आपको बेसिक चीजें सिखाई। सबसे पहले कि लॉन्गिट्यूडनल वेव्स क्या होता है, ट्रांसवर्स वेव्स क्या होता है, इनकी कुछ कुछ क्वालिटीज हमने समझी थी। ये सब चीजें बेसिक Sound के बारे में हमने समझा। इससे पहले जो था मैंने आपको Chapter 6 ऑफ ICSE बोर्ड पढ़ाया था, स्पेक्ट्रम पढ़ाया था। स्पेक्ट्रम आपको पूरा डिटेल में समझाया था। If you haven't seen the videos, जाके आप स्पेक्ट्रम चैप्टर को समझो बच्चों। देन इसके अलावा ये जो चैप्टर है, ये चैप्टर आज मैं समाप्त करने वाला हूं। इस चैप्टर के अंदर हमने सबसे बेसिक पार्ट पढ़ने के बाद डिफरेंट टाइप्स ऑफ वाइब्रेशंस पढ़े थे हमने कि what is the natural frequency, natural vibrations occur होते हैं उस पर। देन उसके बाद आपने इसके अंदर पढ़ा था कि डैम्प्ड वाइब्रेशंस क्या होते हैं, जब एम्पलीट्यूड धीरे धीरे डिक्रीज होता जाता है। उसके बाद मैंने आपको फोर्स्ड वाइब्रेशन पढ़ाए थे, ठीक है। इन तीनों को पढ़ाने के बाद मैंने आपको एक बात बताई थी, जब फोर्स्ड वाइब्रेशंस मैच कर जाते हैं नेचुरल वाइब्रेशन से, then it creates a loud sound. तो अगर नेचुरल वाइब्रेशंस जो है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो है वो फोर्स्ड फ्रीक्वेंसी के बराबर हो जाती है, जो ड्राइविंग फोर्स की फ्रीक्वेंसी होती है, तो ये ऑब्जेक्ट जो होता है मैक्सिमम एम्पलीट्यूड से वाइब्रेट करता है and that is known as resonance. ठीक है, ये सारी बातें हम कर चुके थे। आज इस चैप्टर को आगे लेके बढ़ते हैं। कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स जो है मैं आपको आज पढ़ाने वाला हूं। उससे पहले यार टीम से इंट्रोड्यूस कर देता हूं। ये जो है हमारी फाउंडेशन एंड NTSE की टीम। इस टीम की सबसे खास बात that this team has the experience of teaching in Kota Rajasthan. तो यार इन टीम को पता है कि कोटा में किस तरह से बच्चों को ग्रूम किया जा रहा है। तो जल्दी से जो है Unacademy का Subscription ले लो और आर ए लाइव कोड को डालते हुए उसको यूज करते हुए Subscription लेना। अगर ऐसा करोगे आप तो आपको 10% फी बेनिफिट मिलेगा, 10% फी डिस्काउंट आपको मिल जाएगा वहां पर। और आप इन सब टीचर्स से जो कि फाउंडेशन एंड NTSE प्लेटफॉर्म पे पढ़ा रहे हैं पढ़ पाओगे। ठीक है, जल्दी से जो है आगे बढ़ते हैं यार। ये सारी बातें मैंने आपको समझा दी। मेरा नाम जो है यहाँ पर मैंने बता दिया कि मेरा नाम है Rahul Pancholi और मैं आपको यहाँ पर पढ़ाने वाला हूं Unacademy studios Let's Crack Foundation and NTSE physics. आगे बढ़ते हैं। देखो मंडे टू संडे हर दिन आप लोग के सामने आऊंगा। ये वाला जो स्लॉट है ये 10th ICSE बोर्ड टारगेट क्लास चल रहा है। आज जो है इस स्लॉट के अंदर जो है Sound चैप्टर जो है हमारा फिनिश हो जाएगा। देन इसके बाद इस स्लॉट के अंदर जो है 9th CBSE वाले बच्चों के लिए हम मेंटी क्विजेस लेके आएंगे। कल से इसके अंदर 9th CBSE वाले बच्चों के लिए मेंटी क्विज लेके आएंगे। ये जो हमारा स्लॉट है ये 10th ICSE मेंटी क्विजेस इसके अंदर हम कंडक्ट कराएंगे। 10th ICSE मेंटी क्विजेस जो है इसके अंदर हमारे कंटिन्यूअसली ऐसे ही चलते रहेंगे। ठीक है, जल्दी से आगे बढ़ते हैं यार। ये बात मैंने आपको समझा दी। आर ए लाइव कोड को यूज करते हुए जल्दी से Subscription ले लो। ठीक है, NTSE स्टेज 1 स्टेज 2।
पूरी हमारी जिम्मेदारी है आपकी। आईजेएसओ का स्टेज 1 स्टेज 2 ये भी हमारी जिम्मेदारी है आपकी पूरी, उसकी आप, हम मेंटरशिप आप लोग के साथ रखेंगे। एनएसईपी और केवीपीवाई जैसे एग्जाम्स में भी मैं आपको गाइड करता हुआ आगे बढ़ूंगा। जल्दी से आगे बढ़ते हैं इसके अंदर। देखो यार, ये जो रिवैम्प वेबसाइट है, नई जो वेबसाइट है, इस तरह से दिखाई देती है, ये बहुत ही यूजर फ्रेंडली बना दी गई है आप लोग के लिए। आप देख पाते हो who are the live educators taking class, तो आपको यहां दिख रहा है कि ये एडुकेटर्स लाइव है। उसके बाद आप देख पाओगे who are the top educators depending on the number of classes they are taking. Then कौन कौन सा कोर्स आने वाला है ये भी आप देख सकते हो, दैट ये डेट पे ये कोर्स स्टार्ट हो रहा है। उसके बाद हमने कैटलॉगिंग कर रखी है, नाइन्थ क्लास का कोर्स कौन सा, एनटीसी का कौन सा, टेंथ का कौन सा, कौन सा कोर्स पूरे साल भर चल रहा है, ये सारे फीचर्स जो हैं आपको इस वेबसाइट पे दिखाई देंगे। बहुत ही हैंडी और बहुत ही यूजर फ्रेंडली हो चुकी है आप लोग के लिए। जैसे आप लोग हमसे यहाँ इंटरेक्ट कर पा रहे हैं यूट्यूब पे, वैसा ही इंटरेक्शन जो है आप हमारे Unacademy के प्लेटफॉर्म से हम पे कर पाते हैं, ठीक है। मेंटी क्विजेज आप लोग को बहुत पसंद है जो हम आप लोग के लिए कंडक्ट करवा रहे हैं। वैसे मेंटी क्विजेज वाले जो फीचर्स होते हैं they are already inbuilt in our Unacademy website. तो देर किस बात की यार, जल्दी से Subscription ले लो। आर ए लाइव कोड को डालना, आर ए लाइव कोड को डालने से क्या फायदा होता है, देखो सबसे पहले तो ये Unacademy की जो लर्निंग ऐप है देख लो यार, लर्निंग ऐप पे जो आपको वहां सारी वेबसाइट पे फीचर्स दिखाई दे रहे थे, एग्जैक्ट वैसे के वैसे फीचर्स आपको लर्निंग ऐप पे भी दिखाई देते हैं। लैपटॉप डेस्कटॉप लेने की कोई जरूरत नहीं है, अगर मोबाइल से पढ़ना है तो मोबाइल से भी आप पूरी स्टडीज कंप्लीट कर सकते हैं। देखो 21,000 दो साल का Subscription, अगर आप 8th या 9th क्लास में हो तो type the code R A live, R A live code use डालने से यहां पर, यहां अगर आप टाइप करोगे तो आपको क्या दिखेगा, 10% फी डिस्काउंट हो जाता है आपको। 18,900 रुपीज में आप 2 साल तक इस पूरी की पूरी टीम से मेंटरशिप ले सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही गजब का आप लोग के पास मतलब एक मौका है, सुनहरा मौका। 788 रुपीज में पर मंथ सारे टीचर्स, ठीक है। इससे इजी डील और इससे अच्छी डील आपके पास कुछ भी नहीं मिल पाएगी, ठीक है। सो गो फॉर दिस. 2 साल का Subscription 8th या 9th का बच्चा जो है ले सकता है। 10th में अगर आप हो तो हम आपके NTSE की जर्नी में आपकी पूरी मदद करेंगे। Go for an yearly Subscription. इस प्लेटफॉर्म का बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर 10th वाला बच्चा 2 साल का Subscription क्यों नहीं ले सकता। 10th वाला बच्चा जो है 10th क्लास में फाउंडेशन NTSE प्लेटफॉर्म पे पढ़ो, 11th 12th में जेई प्लेटफॉर्म पे जाओगे तो उसका Subscription जो है आप लेना। In your 10th class we will be supporting you for your foundation and NTSE. So, so take this Subscription of 1 year for 10th class and 8th and 9th वाले एटलीस्ट 2 साल का ले लो यार, ठीक है। जल्दी से आगे बढ़ते हैं, ये सारी बातें मैंने आपको यहां पर बता दी है, ठीक है। अब देखो यार, कल का लेक्चर जहां छोड़ा था उसी से आगे बढ़ते हैं, आगे कंटिन्यू करते हुए आपको समझाते हैं। ये सारी की सारी बातें मैंने आपको बता दी है, ठीक है यार। देखो रेजोनेंस की बात समझ रहे थे हम कल। रेजोनेंस के अंदर क्या होता है, frequency of driving force is equals to frequency natural of the body. ये जब मैच कर जाता है तो लार्ज एम्पलीट्यूड्स, कल हम बात कर चुके हैं।
and large amplitude, और ये रेजोनेंस वाली कंडीशन बन जाती है। लेट अस अंडरस्टैंड फर्दर। ये बात आप समझ चुके थे, कल मैंने आपको बता दी थी एयर कॉलम्स के अंदर ट्यूनिंग फॉर्क की वजह से कैसे वाइब्रेशंस होते हैं वहां पर। Due to the large surface area of the sound box, यहां पर लार्ज Sound, एक लाउड Sound प्रोड्यूस होती है, ठीक है। Then resonance in a bridge, अगर सोल्जर्स ब्रिज के ऊपर से मार्च पास करते हुए जा रहे हैं, सो उनके जो फुट स्टेप्स हैं उसकी वजह से क्या हो रही है, एक फ्रीक्वेंसी पे वो फुट स्टेप्स मार रहे हैं बार बार। If that frequency matches with the natural frequency of vibration of the bridge, तो क्या होगा, एम्पलीट्यूड लार्ज हो जाएगा वाइब्रेशन ब्रिज का और ब्रिज वाइब्रेट करते हुए टूट सकता है। The bridge can break, it can collapse, ठीक है। So that is the reason it is said to the army persons or it is said to the soldiers that when you are passing through a bridge, bridge then don't do march past at that time, ठीक है। ये कहा जाता है कि मार्च पास्ट मना कर दी जाती है। तो ये कंडीशन एक और रेजोनेंस इन ब्रिज मैंने आपको बताई। नेक्स्ट देखो रेजोनेंस इन रेडियो और टीवी रिसीवर्स। तो क्या होता है, जो वेव आ रही है उसकी कोई फ्रीक्वेंसी है, आपने फ्रीक्वेंसी जो है इंस्ट्रूमेंट की इस तरह से मॉड्यूलेट कर दिया, आपने देखा होगा उसके ऊपर ऐसे बटन्स होते हैं, उसको आपने रोटेट किया, उसकी फ्रीक्वेंसी इस तरह से चेंज कर दी that frequency of that radio receiver, frequency of the object, उसकी जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है it is equal to the frequency of driving force. Driving force क्या है यहां पर, जो वेव्स आ रही थी, रेडियो वेव्स आ रही थी हवा में, वो these are the driving force. समझ लेते हैं जरा। The tuning of radio TV receivers is based on resonance. Radio and TV receivers have electronic circuits which produces electromagnetic vibrations, frequency of which can be changed by changing the values of the electronic components. तो ऐसे ऐसे आप ऊपर रोटेट करके उन्हें आप देखते हो कि आप फ्रीक्वेंसी उसकी चेंज कर सकते हो, ठीक है। Then either the capacity of condenser or the inductance of the coil, ठीक है। तो ये दो चीजें होती हैं, ये आप जो है usually the capacity of condenser is change, ठीक है। तो कंडेंसर की कैपेसिटी होती है एंड इंडक्टेंस होता है कॉइल का, ठीक है। तो ये आप जो है हायर क्लासेस में जाके पढ़ोगे, इंडक्टेंस को एल से हमने रिप्रेजेंट किया हुआ है, कैपेसिटर की जो चीज होती है उसको सी से रिप्रेजेंट किया हुआ है, आर एल सी सर्किट होता है। ये डिटेल में आप पढ़ने वाले हो इलेवंथ क्लास में जाने के बाद, कैपेसिटर्स के ट्वेल्थ क्लास में, सॉरी कैपेसिटर्स में। When we want to tune a radio TV receiver, we merely adjust the values of the electronic components to produce vibrations of frequency equal to that of a radio wave which we want to receive. ठीक है, तो हमें ये करना होता है। When both the frequencies match, resonance occurs and only the energy of signal of that particular frequency is received from the waves. ठीक है, तो वो पर्टिकुलर सिग्नल जो है उसको वो रिसीव करने लग जाता है वो फ्रीक्वेंसी को, और उसके अंदर क्या होता है, लाउड Sound, आपको रेडियो के अंदर जो है म्यूजिक सुनाई देने लग जाता है जो वहां से टेलीकास्ट हो रहा है, ठीक है। In space leaving the signals of other frequencies which do not match with the frequency of the receiver circuit.
The signal received is then amplified in the receiver set. तो उसके अंदर हमेशा जो रिसीवर सेट होता है, आपका रेडियो या इंस्ट्रूमेंट होता है, उसके अंदर एक एम्पलीफायर लगा होता है। एम्पलीफायर का क्या काम होता है, वो सिग्नल्स के एम्पलीट्यूड को बड़ा कर देता है। बड़ा कर देगा तो आपको वहां पर वो क्लियरली आवाज सुनाई देने लग जाएगी। ठीक है, ये चीज समझ गए आप। रेजोनेंस की बात मैं लास्ट क्लास में खत्म वैसे भी कर चुका था, एक या दो एग्जांपल बचे थे, आज हमने लेके वो समझ लिए। Now let us understand the characteristics. Characteristics क्या है, देखो यार, loudness, pitch and quality. Loudness is something related to amplitude, अभी बात करेंगे कैसे रिलेशन है, ठीक है। Pitch is related to frequency of the sound, कि फ्रीक्वेंसी चेंज होने से कैसे पिच चेंज हो रही है। क्वालिटी, ठीक है, क्वालिटी जो होती है, देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात, बच्चे कुछ बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर ये खराब क्वालिटी की अच्छी क्वालिटी की, खराब क्वालिटी अच्छी क्वालिटी ऐसा कुछ भी डिफरेंशिएशन नहीं है। That the quality of one wave is different from the quality of other wave. इस तरह से हम बोलेंगे कि that both the waves have different qualities, ठीक है। तो इसको कहा गया है टिम्ब्रे, ठीक है। अब देखो यहां पर किस तरह से हम यहां पर एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, देखना जरा यहां से। सीआरओ है, सीआरओ का मतलब क्या है, यहां पर आपको जो है इलेक्ट्रिक फॉर्म्स के अंदर यहां पर आपको वेव्स दिखाई देने लग जाएगी, इसके ऊपर डिस्प्ले हो जाएगी, ठीक है। Then इसके अलावा क्या हो रहा है, यहाँ पे इस तरह से वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फॉर्क है, यहां पर माइक्रोफोन है। जरा इस एक्सपेरिमेंट को समझने की कोशिश करते हैं कि यहां पर क्या करा जा रहा है, ठीक है। देखो कैथोड रे ऑसिलोस्कोप कहा जाता है इसे, सीआरओ को, ठीक है। तो मैं क्या बोल रहा हूं यहां पे, that setup to obtain the wave pattern of a sound wave using a microframe and a CRO. तो माइक्रोफोन को यूज किया, सीआरओ को यूज किया। Sound to be studied is produced before the microphone connected to the Y input of CRO. The wave pattern of sound displacement time graph is obtained on the screen CRO. ठीक है, तो आपने क्या किया, ट्यूनिंग, ट्यूनिंग फॉर्क को यहां पर हिट किया, रबर पैड पे और उसके सामने रख दिया, माइक्रोफोन से आवाज गई इसके अंदर, और सीआरओ पे क्या है, यहां से आपने इनपुट दिया, उस इनपुट की वजह से क्या हुआ, ये जो वाइब्रेशंस थे ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। कैथ-, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप जो है इसकी वजह से जो है ये चेंज हो जाएंगे, और आप देख पाओगे स्क्रीन पे कि वेव्स किस पैटर्न की है। So that is the benefit, आप इसे इसे यूज कर सकते हो। लाउडनेस एंड इंटेंसिटी जरा ये समझ लेते हैं। Loudness is the characteristics by virtue of which a loud sound can be distinguished from a faint one. Both have the same pitch and quality. ठीक है, तो अगर दो वेव्स हैं सेम पिच मतलब सेम फ्रीक्वेंसी वाली, सेम क्वालिटी मतलब एक तरह का पैटर्न दिख रहा है, अगर उन दोनों में आपको डिफरेंशिएट करना है, मान लो एक साइन का कर्व है साइन एक्स और साइन टू एक्स, दोनों का पैटर्न एक जैसा होता है साइन एक्स और साइन टू एक्स का, ठीक है। Then इसके अलावा दोनों की फ्रीक्वेंसी जो है वो भी मैच करती हुई दिखती है अपने को, बट एम्पलीट्यूड जो है कम ज्यादा नहीं, एम्पलीट्यूड तो नहीं होगा क्योंकि जो मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है दोनों की वन हो सकती है। सो ये बात तो गलत हो गई। साइन एक्स और साइन टू एक्स की तो फ्रीक्वेंसी अलग अलग होगी। जस्ट इमेजिन करो कोई मैं इस तरह से आपको चीज दे देता हूं साइन एक्स और दूसरा दे देता हूं y is equals to sine x डिवाइड बाय 4, ठीक है, पूरे के पूरी चीज को डिवाइड बाय 4 कर दिया। अब क्या है, इनकी फ्रीक्वेंसीज तो बराबर है पर एम्पलीट्यूड अलग-अलग हो गए। एम्पलीट्यूड अलग-अलग हो गए तो देखो सेम फ्रीक्वेंसी, साइन 0 पे दोनों 0 हो जाते हैं, एक्स की वैल्यू 0 डालने पे, साइन पाई बाई 2 डालने पे दोनों क्या हो जाते हैं, मैक्सिमम हो जाते हैं, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी तो दोनों की मैच कर गई है। देन इसके बाद अगर मैं चेक करूं इसका मैक्सिमम वैल्यू कितनी आएगी, दैट इज 1, इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या आएगी, पाई बाई 2 डालने पे वन बाई फोर आ जाएगी, ठीक है। तो मुझे दिख रहा है दोनों के एम्पलीट्यूड्स अलग-अलग हो गए। तो इन दोनों वेव्स में अगर डिस्टिंग्विश करना है आपको with the help of CRO, आप देखोगे जिसका ज्यादा एम्पलीट्यूड होगा वो अलग होगी, जिसका कम एम्पलीट्यूड होगा वो अलग होगी। तो इस तरह से आप लाउडनेस को डिफरेंशिएट करने के लिए एम्पलीट्यूड का सहारा लेते हो। ध्यान से देखते हैं। Take a tuning fork, strike it softly and bring it front to the microphone. You will hear a feeble और सॉफ्ट Sound, बहुत धीरे Sound होगी, उसका जो एम्पलीट्यूड होगा वो कुछ इस तरह से होगा, जरा ध्यान से देखना, ऐसा, ठीक है। Then let us understand further. Sketch the trace you observe on the screen of CRO. Now strike the same tuning fork hard and bring it near the hard strike करोगे तो एम्पलीट्यूड बढ़ जाएगा, एम्पलीट्यूड बढ़ जाएगा तो Sound क्या होगी, लाउड होगी। लाउड Sound जो है वो इस तरह से दिखाई देगी, देखना फ्रीक्वेंसी तो मैं सेम मैच करते हुए दिखाऊंगा यहाँ पे, देखो यहाँ पर अब आपको दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पर एम्पलीट्यूड बदल गया है बट फ्रीक्वेंसी मैच कर रही है और वेव का pattern, that is the quality, it is also matching, ठीक है। स्ट्राइक एंड ड्रॉ किया, loud sound is heard. Again sketch the trace observed on the screen of CRO, show the two sketches. देखो फ्रीक्वेंसी सेम है दोनों की, यहां दिख रही है, इतने इतने टाइम में एक वेव कंप्लीट हो रही है। देन इसके अलावा आपको क्या दिखाई दे रहा है, दैट ये इसका एम्पलीट्यूड स्मॉल, ये इसका large amplitude. That's how you can distinguish between them. The two waves have same frequency and same waveform. Same waveform को क्यों बोला है, इनका वेव का पैटर्न एक जैसा है, वेव की क्वालिटी एक जैसी है, because they both are sine curves, ठीक है। But they differ in amplitude. Obviously the loud sound corresponds to the wave of large amplitude. जिसकी एम्पलीट्यूड बड़ी वो Sound क्या हो जाएगी, लाउड Sound हो जाएगी, ठीक है। तो ये लाउड Sound हो जाएगी आपके। आगे बढ़ते हैं, देखो then similarly if the key of a piano is hit hard और a pipe is blown hard, ठीक है, एक पाइप में जोर से हवा पास करते हो या फिर पियानो की की को जोर से मारते हो तो क्या होता है, लाउड Sound यहां पर प्रोड्यूस होती है। We put more energy in the vibrating system due to which the amplitude of vibrations is increase and a loud sound is produced. तो जोर से आवाज जो है यहां पर प्रोड्यूस होती है। आगे देखते हैं, loudness of sound depends on the amplitude of the sound, ठीक है। तो loudness is something related to the amplitude. अभी बात करते हैं आगे। वैसे ये स्क्वायर ऑफ द एम्पलीट्यूड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, अभी आगे आ जाएगा, कहां पर लिखा हुआ है अभी दिख जाएगा, देखना। इंटेंसिटी, यार इंटेंसिटी मैंने आपको पहले ही चीज बता दी एक चीज। इंटेंसिटी का मतलब क्या होता है, energy per unit area per unit time. बहुत सिंपल सी बात है, एनर्जी प्रोड्यूस हुई, समय के साथ साथ ये फैलती जाएगी, तो इसका जो सरफेस एरिया है जिसमें डिस्ट्रीब्यूट हो रही है उससे आप डिवाइड करें एनर्जी को, और उसके बाद धीरे धीरे समय के साथ साथ एनर्जी क्या होती जाएगी, घटती जाएगी, तो टाइम से भी डिवाइड करें आप। तो इंटेंसिटी का फॉर्मूला बच्चों इस तरह से दिया जाता है, energy per unit area per unit time, ठीक है। तो ध्यान रखना इस बात को, यही चीज बताई गई। Intensity of sound wave at a point of the medium is the amount of sound energy passes per second normally through unit area at that point, ठीक है। तो यूनिट एरिया से मतलब पर यूनिट एरिया से डिवाइड कर दो और पर यूनिट टाइम कितनी जो है वहाँ से Sound एनर्जी पास हो रही है, that is known as intensity of the sound, ठीक है। Its unit is watt per metre square. तो देखो यार एनर्जी मतलब क्या हुआ, joule per metre square per second. Joule per second क्या हो गया, वॉट पर मीटर स्क्वायर। इससे इस तरह से दिया जा सकता है। Intensity of ordinary sound is nearly this, ठीक है। ऑर्डिनरी Sound की इंटेंसिटी ये होती है ten to the power minus six watt per metre square, that is the intensity of a normal sound, ठीक है। While minimum intensity of sound audible to ears is ten to the power minus twelve. इतनी तो इंटेंसिटी होनी चाहिए वरना अपने को आवाज सुनाई नहीं देगी। ध्यान रखना, ये ध्यान रखने वाले फिगर से जो ICSE बोर्ड में पूछे जा सकते हैं। Ten to power minus twelve watt per metre square. Greater the energy carried by sound, greater is the intensity. Same बात, सही बात है यार, इंटेंसिटी और एनर्जी क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ग्रेटर, ग्रेटर एनर्जी होगी तो ग्रेटर इंटेंसिटी यहाँ पर प्रोड्यूस हो जाएगी। The intensity of sound wave in air is proportional to the square of amplitude. जो मैंने आपको बात बोली थी स्क्वायर ऑफ एम्पलीट्यूड होता है, तो ध्यान रखना। सो, जो आपकी एनर्जी है यहाँ पर, so the intensity of a sound wave in air is proportional to the square of the amplitude. Amplitude के स्क्वायर के इंटेंसिटी से ही अपन लाउडनेस निकालते हैं। अभी बाद में सिखाने वाला हूँ आपको मैं। तो कोई बच्चा सोच रहा होगा सर आपने तो पहले लाउडनेस बोला था, अब आप इंटेंसिटी क्यों बोल रहे हो? इंटेंसिटी जो होता है उसी को कंपेयर करते हुए अपन क्या करते हैं, लाउडनेस निकालते हैं। इसकी यूनिट होती है डेसिबल होती है, बेल होती है, अभी बात करेंगे आगे। देखो ध्यान से, the square of the frequency of vibrations, ठीक है। So intensity of sound wave in air is proportional to the square of the amplitude and the square of the frequency of the vibrations. तो इंटेंसिटी जो है square of the frequency of the vibrations and the density of the air, ठीक है। तो इस तरह से कह सकते हैं हमें प्रोपोर्शनल टू द डेंसिटी जिस एयर में वो मूव कर रही है। तो प्लीज ये तीनों बातें ध्यान रखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पे। Then subjective nature of loudness और objective nature of intensity. Subjective nature का मतलब क्या होता है? सब्जेक्टिव नेचर का मतलब होता है कि लाउडनेस जो है हर पर्सन के लिए अलग-अलग डिपेंड कर सकती है। ऐसा हो सकता है कोई पर्सन बोले कि यार ये ज्यादा शोर शराबा लग रहा है मुझे, ठीक, कोई पर्सन बोले कि नहीं यार it's okay, I have an habit, ठीक है। तो ये जो चीज है subjective nature of loudness, loudness क्या होती है? सब्जेक्टिव होती है, डिपेंडेंट होती है। कोई कह सकता है यार ये मुझे तो नॉर्मल लग रहा है, कोई कह सकता है कि मुझे ये कंफर्टेबल नहीं लग रहा है, ठीक है। वेयर इज इंटेंसिटी क्या होता है, एक फॉर्मूले से निकल के आती है यहाँ पर। तो ऑब्जेक्टिव नेचर ऑफ इंटेंसिटी वो अभी हम आपको यहाँ पर समझाने वाले हैं। आगे देखो, loudness of a sound depends on the intensity. तो यही जो मैंने बात बोली थी, लाउडनेस का जो है कुछ लेना देना होता है इंटेंसिटी से।
ठीक है। और मैं अभी थोड़ी देर पहले आपको पिछले पेज पे बता चुका हूं, इंटेंसिटी जो है proportional to amplitude square, proportional to frequency square, proportional to the क्या चीज थी इसके बाद, density of the air in which it is travelling, ठीक है। Then the energy convert, uh, conveyed by the sound wave near the ear drum of the listener, ठीक है। तो इंटेंसिटी पे डिपेंड करती है कितनी एनर्जी जो है, इंटेंसिटी का मतलब क्या होता है, energy per unit area per unit time, ठीक है, तो उस पर डिपेंड कर रही है। And the sensitivity of the ears of the listener, ठीक है। अब किसी का कान क्या हो सकता है, बहुत ज्यादा सेंसिटिव हो सकता है, किसी का कान क्या हो सकता है, कम सेंसिटिव हो सकता है। तो ये डिपेंड करेगा लिसनर के ऊपर कि उसे Sound जो है बहुत ज्यादा लाउड लग रही है या कम लाउड लग रही है। I hope बात समझ में आ गई हुई है। आगे बढ़ते हैं, इस चीज को समझते हैं। Thus loudness of sound of a given intensity may differ from listener to listener. हर एक लिसनर को डिफरेंट Sound की जो है यहां पर इंटेंसिटी जो है, loudness of sound of given intensity, उसकी जो लाउडनेस है वो अलग-अलग लग सकती है, ठीक है। The sound of the same intensity may appear to be different loudness to different persons. Further, two sounds of the same intensity but of different frequencies may differ in loudness even to the same listener because the sensitivity of the ears, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है दो अलग-अलग साउंड्स हैं सेम इंटेंसिटी की बट डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज की, तो मैं डिफर इन लाउडनेस, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है। वैसे जो लाउडनेस होती है उसका लेना देना इंटेंसिटी से है, फ्रीक्वेंसी से कुछ भी नहीं है, ठीक है। बट फिर भी उसको ऐसा हो सकता है कि लग जाए दूसरे ऑब्जर्वर को, एक ऑब्जर्वर को, बट ऑफ डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज में डिफरेंट लाउडनेस डिफर हो सकती है लाउडनेस में to the same listener because the sensitivity of the ears, ठीक है। तो सेंसिटिविटी पे डिपेंड करती है what is the thing, loudness, ठीक है, ध्यान रखना। For normal ears the sensitivity is maximum at frequency of 1 kilohertz. So 1 kilohertz पे मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी हो जाती है, मैक्सिमम सेंसिटिविटी हो जाती है इस फ्रीक्वेंसी पे। Thus for a sound wave loudness has a subjective nature. Loudness क्या है आपका, सब्जेक्टिव नेचर है, मतलब डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। इतना डिटेल में आपको एग्जाम में एक्सप्लेन नहीं करना है, आप बिल्कुल लिख सकते हो that loudness एक सब्जेक्टिव क्वांटिटी है, ठीक है। It is, uh, dependent on the sensitivity of the person's ear, it can vary from person to person. So ऐसा हो सकता है a loud voice can be comfortable to one person but for a different person that loud voice is disturbing because of the sensitivity of the ears. इस तरह से आप एक्सप्लेन करके लिख सकते हो इसे, ठीक है। While intensity being a measurable quantity has an objective nature. तो इंटेंसिटी का क्या होता है बच्चों, ऑब्जेक्टिव नेचर होता है। इसको मेजर करना भी सिखाने वाले हैं आपको। Factors affecting the loudness of sound, क्या क्या फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं अभी देखते हैं। Loudness is proportional to the square of the amplitude. देखो इंटेंसिटी भी इसी के प्रोपोर्शनल आ रही थी, लाउडनेस भी मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, ठीक है। Then इसके बाद loudness varies inversely as the square of the distance.
Square of the distance, ठीक है। तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एरिया, ठीक है, सिंपल सी बात है, जैसे जैसे एरिया में फैलती जाएगी आपका इंटेंसिटी घटती जाएगी। तो इंटेंसिटी घट रही है तो वो कैसे घटती है, एनर्जी पर यूनिट एरिया, ठीक है। तो आप बोल सकते हो inversely proportional to the area. Area कैसे लिख सकते हो अब आप, अगर मान लो थ्री डी में एरिया की बात करोगे ऐसे स्प्रेड होता हुआ तो four pi R square, two D में डिवाइड करोगे तो क्या होगा ये पाई आर स्क्वायर। तो आप थ्री डी की बात करो, थ्री डी के अंदर क्या लिख सकते हो आप, फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो ऐसे कह सकते हो loudness is inversely proportional to the square of the distance, यही बात बोली गई है यहाँ पे, ठीक है। देन आगे देखो, loudness depends on the surface area of the vibrating body. तो ये तो बड़ी सिंपल सी बात है, अगर आप देखो जितनी बड़ी सरफेस एरिया होगी वाइब्रेशंस की उतनी ज्यादा लाउडनेस प्रोड्यूस हो रही होगी। इसीलिए तो हम होलो Sound बॉक्सेस यूज करते हैं। मैंने पहले भी थोड़ी देर पहले आपको पढ़ाया था कल के लेक्चर में कि जो होलो Sound बॉक्स होते हैं उसके अंदर क्या रोल होता है, ट्यूनिंग फॉर्क को वाइब्रेट किया, उसके अंदर एम्पलीट्यूड्स हैं, उसको आपने जैसे ही टच कराया उस एयर होलो एयर ड्रम के अंदर क्या हुआ, वाइब्रेशंस स्टार्ट हुए। उसके अंदर जो वाइब्रेशंस होते हैं उसकी ज्यादा एनर्जी हो जाती है, रीजन क्योंकि उसका जो सरफेस एरिया है वो बड़ा है, ठीक है। तो यही चीज लिखी है, large vibrating area sends forth a greater amount of energy. Large area है तो ग्रेटर अमाउंट ऑफ एनर्जी जाएगी, hence larger the surface area of the vibrating body louder is the sound heard, ठीक है। जितना बड़ा सरफेस एरिया उतनी ज्यादा जो है Sound हर्ड होगी। For this reason the bell in schools, temples etcetera is made big in size. तो ऐसा नहीं होता बेल को छोटा सा बना दे, जितनी बड़ी बेल होती है एक बार हिट करोगे उसकी वजह से क्या होगा, ज्यादा बड़ी Sound प्रोड्यूस होगी, ज्यादा लाउड Sound प्रोड्यूस होगी, ठीक है। When a tuning fork is sounded in air, the sound given by it is feeble, but when it is placed on a table top, यही बात मैंने करी थी आपको, होलो Sound बॉक्स उसके अंदर होता है, the sound becomes much louder. The reason is the table top provides comparatively a large surface area of air, ठीक है। अब जो है सिर्फ टेबल टॉप की बात कर रहे हैं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। टेबल टॉप क्या होता है, बहुत लंबा होता है, उसका जो सरफेस एरिया होता है वो बड़ा होता है, तो हिट करोगे तो पूरा टेबल टॉप वाइब्रेट करेगा, that is the reason for this, ठीक है। And so the sound energy reaching our ears increases. Similarly in case of the stringed instruments sound chamber is provided. देखो होलो बॉक्स Sound बॉक्स की मैं जो बात कर रहा था यहां पर दे दिया इन्होंने, to increase the volume of air to vibrate and hence the loudness of the sound increases. That's how you can find this thing, ठीक है। आई होप ये बात समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं, आगे जो चीज दे रखी है देखो यहां पर एक फॉर्मूला भी समझा रखा है, loudness depends on the density of medium. थोड़ी देर पहले बात करी थी हमने, यही चीज दोबारा लिखी हुई है, loudness is directly proportional to the, तो ऐसे लिखते हैं loudness directly proportional to the density of the medium, ठीक है। More the density of the medium more the loudness, ठीक है। Loudness depends on the presence of resonant bodies. बहुत सिंपल सा एग्जांपल है, अगर देखो एक बॉडी वाइब्रेट कर रही थी, उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो दूसरी बॉडी से मैच कर गई, उसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी से, तो क्या होगा, लार्ज Sound प्रोड्यूस होगा, लाउड Sound. एग्जांपल एक ट्यूनिंग फॉर्क याद करो 256 हर्ट्ज का जो कल पढ़ाया था, उसको हिट किया, टेबल टॉप पे रखा, हॉलो Sound बॉक्स से आवाज दूसरे वाले Sound बॉक्स में गई, उसके टेबल टॉप पे 256 हर्ट्ज का दूसरा ट्यूनिंग फॉर्क रख रखा था, दोनों वाइब्रेट करेंगे, दोनों की इसकी जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है दूसरे वाले की, ड्राइविंग फोर्स वाले की भी उतनी फ्रीक्वेंसी है, तो क्या होगा, रेजोनेंस क्रिएट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। So loudness depends on the presence of resonant bodies, presence of resonant bodies near the vibrating body increases the loudness of sound, ठीक है, बिकॉज इसकी जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है वो मैच कर गई ड्राइविंग फ्रीक्वेंसी से, ठीक है। आगे देखते हैं रिलेशनशिप देखो यार बिटवीन लाउडनेस एंड इंटेंसिटी, इस तरह से देख सकते हो आप। Loudness can be given as K ten K log ten by I, ठीक है। तो ये क्या है जरा देख लो। Loudness of sound depends on its intensity, but loudness is not same as intensity. Loudness और इंटेंसिटी एकदम सेम नहीं है। एक फॉर्मूला बनाया गया है, उसको किस तरह से समझाया गया है देखो। Intensity is a measurable quantity while loudness is a sensation. Experimentally Weber and Fenchel established a relationship. अब ये एक्सपेरिमेंटल रिलेशनशिप है between the loudness L and intensity की लाउडनेस को ऐसे देंगे के लॉग 10 अपॉन आई, ठीक है, where K is a constant of proportionality. Obviously loudness increases with the increase in intensity but not in the same proportion, ठीक है, बिकॉज हम कैसे कह सकते हैं, अगर आप लॉगरिथमिक ग्राफ की बात करो तो आप जानते हो कुछ ऐसा ग्राफ होता है, यहां से ऐसे आता हुआ ऐसे चला जाता है, ठीक है। तो आपने देखा है लॉग का ग्राफ सडनली इंक्रीज होने लग जाता है जब इस डायरेक्शन में जाता है। तो उसी की बात करेंगे, units of loudness and sound level, phon and decibel. देखो लाउडनेस की यूनिट क्या होती है, फोन। लाउडनेस की यूनिट होती है फोन, ध्यान रखना। एंड इंटेंसिटी की होती है डेसिबल, ठीक है, सॉरी इंटेंसिटी नहीं, Sound लेवल। इंटेंसिटी तो पढ़ाई दी थी ना मैंने, वॉट पर मीटर स्क्वायर, ठीक है, इसकी होती है Sound लेवल की डेसिबल, ठीक है, डेसिबल यहां पर हो गया। देन ये देखो आगे, the unit of loudness is phon, ठीक है, तो लाउडनेस की यूनिट क्या होती है, फोन होती है। The level of sound is expressed in decibel, level of sound, sound level decibel में आप एक्सप्लेन करते हैं, डीबी लिखा जाता है इसे, इतने डीबी की आवाज। The loudness of a sound in phon is the loudness in decibel of an equally loud pure sound of frequency 1 kilohertz, ठीक है। तो इसने बोला कि यार 1 phon is equals to loudness of sound in phon, 1 phon is equals to loudness in decibel of an equally loud pure sound of frequency 1 kilohertz. तो ठीक है, तो मैं बोल रहा हूं यहां पर इसका मतलब क्या है, डेसिबल के अंदर अगर मैं इसे चेक करूंगा तो is the loudness in decibel of equally loud pure sound of frequency, तो फ्रीक्वेंसी 1 किलोहर्ट्ज वाले की जो है डीबी कितनी आ रही है वो चेक करना सीखना पड़ेगा, ठीक है, अभी चेक करना सिखाएंगे। Both the phon and the decibel scales agree at frequency 1 kilohertz, ठीक है, तो ये इक्वल हो जाते हैं, एग्री मतलब इक्वल हो जाते हैं। तो 1 phon is equals to frequency of 1 kilohertz वाला जो है उसके कितने डेसिबल में अमाउंट आ रही है, ठीक है। Then from equation the loudness L is related to the, कैसे लिख सकते हैं, एल इज इक्वल्स टू, ये पहले ही लिखा हुआ था, It is a given frequency, I1 and I0 are the intensities of two sounds of which loudness are L1 and L0। ठीक है, तो L1 निकाला इंटेंसिटी I1 पे, L0 निकाला इंटेंसिटी I0 पे, दो निकाल लिया। अब इन दोनों का डिफरेंस देखें। देखो Sound लेवल का क्या मतलब होता है, difference in the loudness levels. ठीक है, वही चीज अब सिखाने वाले हैं आपको। देखो डिफरेंस कैसे निकाला है यहाँ पे, hence the loudness of two sounds, loudness को देंगे दोनों को माइनस कर दो, तो आप बोलोगे के लॉग 10, यहां पर क्या आ रहा है I one upon I naught, इसको लिख देंगे क्योंकि लॉगरिथमिक्स जब माइनस होते हैं तो log x minus log y को log x by y लिख दिया जाता है, तो यहां लिख दिया that is the formula of loudness. ठीक है, if I naught is the minimum intensity, minimum intensity आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था ten to the power minus twelve होती है, ध्यान रखने वाली बात है बेटा। Of audible sound at frequency 1 kilohertz, then L is called the sound level. ठीक है, ये L जो होता है अभी अभी मैंने बताया था, that difference in the two sounds, loudness of the sounds is known as sound level. ठीक है, taking k equals to 1, the sound level is written as, तो इस तरह से आप लिख देते हो Sound लेवल का formula log 10 I by I naught, इतना ये यूनिट आ जाता है बेल। ठीक है, बेल यूनिट में आ जाता है। आई नॉट की वैल्यू क्या है, ten to the power minus twelve. ठीक है, याद रखना ten to the power minus six क्या होता है, नॉर्मल आवाज होती है, ten to the power minus twelve है यहाँ पे। ठीक है, देन आगे क्या कह सकते हैं अपन, वन बाय टेन से मल्टीप्लाई किया, यहां पर टेन लिख दिया। ठीक है, तो ये जो था यहां पर टेन आया, ये टेन आ गया, तो ये क्या हो जाएगा, डेसीबेल हो जाएगा। ठीक है, तो इसको लिख, लिख सकते हैं L is equals to ten log ten I by I naught in decibel. ठीक है, तो डेसीबेल में आपने इसे कन्वर्ट कर दिया ऐसे डिवाइड करके। आई होप बात समझ में आ गई होगी। हियर बेल और डेसीबेल, डेसीबेल लिख दिया यहाँ पर, डेसीबेल है ये। Is the unit of loudness level named after the scientist Alexander Graham Bell. ठीक है, the inventor of the telephone. ठीक है, इसने टेलीफोन भी इन्वेंट किया था, इसने बताया था that one phone is equals to one phone. ठीक है, ग्राहम बेल जो है टेलीफोन से इसने फोन बताया, one phone is equals to frequency of 1 kilohertz वाले का डेसिबल, ये मैच कर जाता है। ठीक है, देन आगे देखो, obviously for I one is equals to I naught sound level is equals to 0 dB. अगर मिनिमम इंटेंसिटी वाली ही Sound है तो डिफरेंस इन, uh, लाउडनेस क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सिंपल सी बात है, difference in loudness is equals to 0। Sound of intensity this at frequency 1 kilohertz has the loudness level 0 dB. यही बताया था मैंने, 1 किलो हर्ट्ज पे मैच कर जाता है, 1 phone is equals to 1 kilohertz frequency वाली जो Sound है उसकी लाउडनेस के बराबर। ठीक है, intensity at a point increases from I naught to I one, hundred I naught हो जाती है। तो देखो कैसे करोगे आप, आप बोलोगे L is equals to 10 log टेन आई की जगह क्या लिखोगे आप, hundred I naught by I naught. Logarithmics आपको सॉल्व करने आते होंगे तो इसे लिख सकते हो आप ten to the power two, ten log ten ये क्या बन जाएगा, ten into two that is twenty decibel. इस तरह से आप सॉल्व करके इसे दे सकते हो। देखो यहीं पर यहाँ पर इस तरह से सॉल्व कर रखा होगा इसने, ये ट्वेंटी डीबी बन गया यहाँ पे। For an increase the intensity of I one, अगर ये इतना हो जाता है तो इसकी पावर देखो कितनी हो रही है, ten to the power four हो रही है, तो आप लिख दोगे ये फोर्टी डेसिबल यहाँ पर आंसर आ जाएगा। सेम मेथड से सॉल्व करना, फोर्टी डेसिबल इस वाले सिनेरियो में आ जाता है, ये आ गया। नाउ अगर बोला है ये वन डीबी है, ठीक है, और फिर आपको बोला जाए कि ये निकालो, I one निकालो, तो आप कैसे कर सकते हो? आप बोलोगे सर देखो one is equal to ten log ten of I जो निकालना है बाय आई नॉट, ठीक है, ये वन बाई टेन हो जाएगा। वन बाई टेन को कैसे लिख सकता हूं मैं, log I by I naught, ठीक है, इसको कैसे लिख सकता हूं मैं, ये जो चीज है यहां पर, ये चीज आ गई मेरी, यही चीज देखो I one by I naught anti log लिया वन बाई टेन का, तो ये क्या लिखा हो सकता है यहाँ पर, पॉइंट वन हो सकता है। इसको कैसे लिख दिया जाता है, ध्यान से देखना, इसको लिख दिया जाता है वन पॉइंट टू सिक्स। तो ये जो चीजें हैं यार ध्यान रखना कि आप इसे डायरेक्टली नहीं लिख सकते, आपको इस तरह से एंटी लॉग टेबल और लॉग टेबल आपके पास होनी चाहिए तभी आप कर पाते हैं। तो ये जो है इस तरह से आप लिख सकते हो that it is given by this thing. तो ये वन पॉइंट टू सिक्स आ गया यहाँ पर, तो I one क्या हो गया आपका, आई नॉट टाइम्स, मतलब one point two six times I naught, one point two six times I naught, ये आ गया, ठीक है। That's how it can be calculated. अब देखो कुछ यहाँ पर लिस्ट दे रखी है। जेट जो है वन फोर्टी डीबी होता है, बहुत तेज आवाज करता है। पॉप कॉन्सर्ट जो होता है जो चल रहा होता है वन थर्टी पे, पुलिस कार का siren one twenty, heavy hammering machines, heavy machines इतनी करती हैं, डीजल लॉरी नाइनटी, मोटरसाइकिल और कार एटी डीबी, वैक्यूम क्लीनर जो घर पे यूज करते हो सिक्सटी, नॉर्मल कन्वर्सेशन देखो फिफ्टी से लेके कितना जल्दी जो है आप यहाँ फिफ्टी से कितनी जल्दी मोटर्स पे पहुंच गए आप, फिफ्टी से यहाँ पर। सॉफ्ट विस्पर जो धीरे धीरे बात करते हैं थर्टी, रिकॉर्डिंग स्टूडियो ट्वेंटी, ठीक है। अब रिकॉर्डिंग स्टूडियो ये मेरा वाला मत समझ लेना, ठीक है, इसमें तो मैं बहुत जोर जोर से बोल रहा हूं, जहां रिकॉर्डिंग स्टूडियो में शांति से बैठने को बोला जाता है उसकी बात कर रहे हैं ये, ठीक है। Then leaves rustling ten and dropping pin, मतलब minimum audible sound, pin drop silence हो जाता है, ठीक है, that is known as zero dB, because यहां पर मिनिमम इंटेंसिटी की वॉइस पे आप पहुंच जाते हो। तो और ये चीज मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है, ठीक है। चलो यार आगे देखो, नॉइज पॉल्यूशन क्या होता है, नॉइज पॉल्यूशन जल्दी से अभी समझ लेते हैं, ठीक है, ये सारी चीजें मैंने अभी आपको बता दी है। Next, noise pollution, disturbance produced in the environment due to undesirable loud and harsh sound of level above 120 dB। तो 120 डीबी देखो इसके ऊपर, तो पुलिस की जो कार का सायरन है ये एग्जैक्टली नॉइज पॉल्यूशन पे मैच कर रहा है। इसके ऊपर क्या हो जाएगा, Noise pollution, pop concert, jet, jet take off, ये सब क्या है? नॉइज पॉल्यूशन का एग्जांपल है। From various sources such as loud speaker, siren, moving vehicles etcetera is called noise pollution, ठीक है। लाउड स्पीकर लगाना, सायरन, मूविंग व्हीकल्स जो हैं, ठीक है, जो तेज आवाज कर रहे हैं, ठीक है। A constant hearing of sound of level above 120 dB can cause headache and permanent damage to the ears. तो 120 डीबी के ऊपर अगर आप लगातार आवाज सुनते रहो, जैसे पॉप कंसर्ट में अगर आप बैठे रहोगे तो गया, कान गया काम से, ठीक है। Of the listener, the safe limit of level of sound for hearing is from 0 to 80 dB. तो 0 टू 80 डीबी जो है आपके लिए नॉर्मल है। 80 डीबी देखो कहां तक आ रहा है, मतलब मोटरसाइकिल और कार की आवाज तक, ठीक है। इसके ऊपर जो हैवी मशीनरी है इस पे आपको परेशानी होना चालू हो जाएगी। Sound of level 30 dB to 10 dB has a soothing sensation. Soothing sensation होता है बहुत धीरे, शांति शांति से, प्यार प्यार से बोल रहे होते हैं ये लोग, ठीक है। While the sound of level 0 dB represents the lower limit of hearing. तो ये लोअर लिमिट हो जाती है, ठीक है। ध्यान रखने वाली बात, 0 डीबी से नीचे आवाज नहीं हो सकती, because that is the minimum intensity वाला जो है sound, जो लाउडनेस है, sound लेवल जो है वो अपन ने निकाला है। Limit of hearing should not be confused with the limit of audibility. देखो लिमिट ऑफ ऑडिबिलिटी अलग है, लिमिट ऑफ हियरिंग अलग है। देखो ऑडिबिलिटी तो क्या है, एक स्टैंडर्ड चीज है जो हमने डिजाइन करके रखी है, ठीक है। बट लिमिट ऑफ हियरिंग क्या हो सकता है, हर पर्सन की अलग-अलग हो सकती है। देखो ध्यान से, the limit of audibility refers to the frequency of sound 20 to 20 kilohertz, ये फिक्स्ड है, फिक्स्ड है ये। बट ये ऑडिबिलिटी के अलावा दूसरी क्या थी, limit of hearing, it can depend and it can different for two people, ठीक है, which a man can hear, while the limit of hearing is the lowest level of loudness that is 0 dB which a man can hear, ठीक है। तो ये जो है यहां पर है ऑडिबिलिटी है, ऑडिबल sound है जो हमें सुनाई दे सकती है, ठीक है। देन 0 डीबी क्या है यहां पर आपकी लाउडनेस जो है, so limit of hearing is the lowest level of loudness. अब देखो ten to the power minus twelve जो था, ten to the power minus twelve जो था, इसी को सॉल्व करने से निकला। 20 हर्ट्ज वाली जो फ्रीक्वेंसी है उसकी इतनी एनर्जी हो जाती है, ten to the power minus twelve watt per metre square. जब उसे सॉल्व करते हैं तो हमने बोला कि यार ये बेयर मिनिमम sound है, तो ये जो हम कह सकते हैं limit of hearing is 0 dB, 0 dB के ऊपर आप सुन सारे, सुन पाते हैं सारी चीजें, ठीक है। देन पिच और श्रिलनेस एंड फ्रीक्वेंसी। अब क्या है देखो, pitch is related to the frequency, ठीक है। ध्यान से देखते हैं, pitch is the characteristics of sound by which an acute और shrill note can be distinguished from a grave और फ्लैट नोट। देखो श्रिल वॉइस का मतलब होता है पतली आवाज, ठीक है। तो मतलब जो वुमेन की आवाज होती है उसको श्रिल वॉइस कहा जाता है जनरली, और मेंस की जो होती है भारी आवाज होती है उसे ग्रेव वॉइस कहा जाता है। अब इंटरेस्टिंग फैक्ट क्या है कि श्रिल वॉइस की फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, जो श्रिल वॉइस है इसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, हाई फ्रीक्वेंसी है ये, वेरेज ये जो है ग्रेव और फ्लैट नोट जो है ये लो फ्रीक्वेंसी वाली है।
ठीक है, ये बात आ गई समझ में। Pitch refers only to the musical sounds and each musical note has a definite pitch because they have different frequencies. If the pitch is high, the sound is shrill, ये बता दिया। If the pitch is low, the sound is flat. In a tape recorder or TV, bass and treble refers to low and high pitch. ठीक है, बोलते हैं ना कि बेस और ट्रेबल को जो चेंज करने से जो है वहाँ पर जो है आवाज की क्वालिटी चेंज हो जाती है। That is known as high pitch and low pitch. जैसे जैसे आप बेस बढ़ाते जाते हो, बेस बढ़ाने से क्या होता है, आवाज ग्रेव होती जाती है, भारी, हायर बेस। और ट्रेबल बढ़ाने से क्या होता है, ट्रेबल बढ़ाने से क्या होता है, आवाज वापस पतली होती है, श्रिल होती जाती है, तो हायर फ्रीक्वेंसी पे पहुँच जाती है। At a bass a woofer low pitch और ग्रेव Sound प्रोड्यूस। मैंने बताया आपको कि ग्रेव करने से क्या होता है, यहाँ पर बेस से ग्रेव हो जाती है, मतलब लो जो है उसकी फ्रीक्वेंसी हो गई है। बाय तबला और ढोलक, तबला और ढोलक से क्या होती है, श्रिल वॉइस नहीं आती है, ग्रेव वॉइस आती है, भारी आवाज आती है तबला और ढोलक से। ठीक है, then becomes predominant while a treble high pitch shrill sound, ठीक है, प्रोड्यूस्ड बाय दी फ्लूट हो गया, वायलिन हो गया, पियानो हो गया, फ्लूट और घुंघरू, एंकल बेल्स बिकम्स प्रीडोमिनेंट। ठीक है, तो अगर आप घर पे जो आपके इंस्ट्रूमेंट्स होंगे, इंस्ट्रूमेंट्स मतलब अगर घर पे आपके पास जो है अगर म्यूजिक सिस्टम है, अगर आप धीरे धीरे जो है बेस बढ़ाएँगे तो आपको तबला ढोलक इनकी आवाज ज्यादा सुनाई देने लग जाएगी, because it's grave voice, low frequency वाली वॉइस आपको, लो पिच वाली वॉइस आपको सुनाई देने लग गई। अगर आप श्रिल जो है वो सुनना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, इसके अंदर आप जो है दूसरी जो चीज है ट्रेबल, ट्रेबल को इंक्रीज करेंगे तो आपको फ्लूट हो गया, पियानो हो गया, देन घुंघरू हो गया, इनकी आवाजें सुनाई देने लग जाएँगी, and this is having high frequency. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Pitch of a note depends on its frequency. Two notes sounded on the same instruments with same amplitude. अब एम्पलीट्यूड देखो, हाइट सेम रखनी है आपको, will differ in pitch when their vibrations are of different frequencies. Different frequencies के आप यहाँ पर वाइब्रेशंस करने वाले हो। देखो यार, ये देखो जरा, ये, ये था। अब सेम यहाँ पर जो है एम्पलीट्यूड, ये लेंथ को सेम रखा आपने, ये लेंथ को सेम रखा और फ्रीक्वेंसी जो थी यहाँ पर बढ़ा दी। यहाँ दो वेव हो गई इतने ड्यूरेशन में, यहाँ एक ही वेव थी। ठीक है, तो इसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, इसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा है तो ये क्या हो गई, श्रिल, ये क्या हो गई, ग्रेव। ठीक है, आई होप बात समझ में आई होगी। This figure shows the traces of two waves obtained in the screen of CRO. When two tuning forks of A and B frequency 256 and 512, तो मुझे ऑब्वियसली पता चल रहा है that this is 256, it is 512 hertz. ये चीज हो गई यहाँ पे। ठीक है, respectively are separately made to vibrate one after the other by striking them with the same force on a rubber pad in front of the microphone of the experimental setup shown in the previous figure. आपको याद आ रहा होगा प्रीवियस फिगर, एक सीआरओ लगा रखा था, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप लगा रखा था, उससे वायर कनेक्टेड था, माइक लगा हुआ था और बाजू में क्या था, ट्यूनिंग फॉर्क रखा हुआ था। दो अलग अलग ट्यूनिंग फॉर्क लाके अब आपने रबर पैड पे हिट किए और उनके सामने ले जाके रखा। जिसका लोअर फ्रीक्वेंसी होगा उसका ऐसा ग्राफ बना, हायर फ्रीक्वेंसी वाले का ऐसा ग्राफ बन जाएगा। ठीक है, both the traces have the same amplitude and the same wave, same wave form. ठीक है, वेव फॉर्म जो है, वेव की क्वालिटी अभी पढ़ने वाले हैं, दोनों साइन एक्स के कर्व्स हैं, same wave quality.
But they differ in frequency. On hearing the sound of two tuning forks, it is observed that the sound of tuning fork B of frequency 512 hertz is shriller. ठीक है, ऑब्वियसली बात है, हाई फ्रीक्वेंसी है तो ये श्रिल है, ये लो फ्रीक्वेंसी है तो ये ग्रेव है। ठीक है, then the sound of the tuning fork of frequency 256 hertz. Thus more the frequency of the wave, higher is its pitch, and less the frequency of the wave, lower is the pitch. ठीक है, higher frequency high pitch, lower frequency less pitch. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Example of change in pitch. Instruments such as piano, violin, guitar have several strings of different thickness under different tensions. ठीक है, तो बहुत सारी स्ट्रिंग्स लगी होती है। अब आपको मैंने पढ़ाया है हर स्ट्रिंग की जो है अलग-अलग वेलोसिटी होती है, v is equals to T by mu. अगर आप याद करने की कोशिश करो तो frequency is equals to one upon two pi under root T by mu. हमने इस तरह से जो थी फ्रीक्वेंसी आपको डिराइव करना सिखाया था। म्यू क्या था? Mass per unit length. T क्या था? टेंशन इन द स्ट्रिंग। ठीक है, वो फॉर्मूला ध्यान करो, अलग-अलग स्ट्रिंग की अलग-अलग वेलोसिटी होगी उसके अंदर depending on the tension in that and depending on the mass per unit length. तो अलग-अलग वेलोसिटी अगर प्रोड्यूस हो रही होगी उसके अंदर तो v equals to lambda f के इस्तेमाल से हम कह सकते हैं अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज वहां से प्रोड्यूस होंगी। ठीक है, since the frequency of vibration of a string depends on the tension, आगे बात, thickness of a string, they can produce notes of different pitch. ठीक है, तो हर जगह अलग-अलग वेलोसिटी होगी। ठीक है, and depending on that frequency भी बदल जाएगी। A note of higher pitch can be obtained by vibrating this string under high tension or by vibrating a thinner string. ठीक है, अगर ऐसा है तो आप ध्यान से देखो क्या बोला इसने, a pitch note of higher pitch, higher pitch मतलब हाई फ्रीक्वेंसी। हाई फ्रीक्वेंसी कैसे दे सकते हैं आप? आप बोल सकते हैं फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला देखा था one upon two pi under root T by mu. T क्या है? टेंशन, तो इसको बढ़ा दो एंड हाई टेंशन हो गई। और by vibrating a thinner string, thinner string मतलब मास पर यूनिट लेंथ जिसका ज्यादा हो, मास पर यूनिट लेंथ जिसका ज्यादा होगा, मास तो देखो दोनों स्ट्रिंग्स का सेम है, जो स्ट्रिंग थिनर होगी, ठीक है, उसका ये जो है ज्यादा हो जाएगा। ठीक है, थिनर स्ट्रिंग का जो है इस तरह से आप देख सकते हो मास पर यूनिट लेंथ। अच्छा, लेंथ तो सबकी बराबर है, ओके, लेंथ सबकी बराबर है, सेम लेंथ। जो थिनर स्ट्रिंग होगी उसका मास कम होगा, ठीक है, थिनर स्ट्रिंग का लो मास, अगर ये लो मास होगा तो ये चीज क्या होगी, कम हो जाएगी। तो ओवरऑल अगर डिनोमिनेटर छोटा है तो ओवरऑल क्वांटिटी क्या हो जाती है, बड़ी हो जाती है। आई होप बात समझ में आ गई होगी। In case of a fluid a lower note is obtained by closing some more holes so that the length of the vibrating air column increases. याद करो, अगर वेव जो है बड़ी बन जाती है तो जो फ्रीक्वेंसी आपको सिखाई थी यहां पर देखो, in case of fluid a lower note is obtained by closing some more holes so that the length of the vibrating air column increases. अगर लेंथ बढ़ जाएगी वाइब्रेटिंग एयर कॉलम की तो वेव जो होगी इस तरह से लंबी बढ़ जाएगी, वेव लंबी बन जाएगी तो फ्रीक्वेंसी घट जाएगी। ठीक है, That's how we can do it. As the water level in a pitcher kept under a water tap rises, ठीक है, तो वाटर लेवल जैसे जैसे बढ़ता जाता है टैप के अंदर क्या होता जाता है, length of air column decreases. Obviously जो ऊपर वाली कॉलम की लेंथ है वो घटती जाएगी। So the frequency of sound produce increases, ठीक है, फ्रीक्वेंसी ऑफ sound प्रोड्यूस क्या होती जाती है, इंक्रीज होती जाती है, ठीक है। आप बोलोगे the sound becomes shriller and shriller. Thus by hearing the sound from a distance one can get the idea of water level in the pitcher, ठीक है। तो जैसे जैसे जो है वाटर लेवल ऊपर आता जाएगा आपका क्या होता जाएगा, जो कॉलम है उसकी हाइट घटती जाएगी, कॉलम की हाइट घटती जाएगी तो क्या होगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ती जाएगी। In that case frequency will increase. तो उससे क्या पता चल जाएगा आपको, उससे आपको ये पता चल जाएगा कि भैया कितना भरा हुआ है ये, है ना, एक रफ एस्टिमेशन, एग्जैक्ट अमाउंट नहीं पता चल सकता। Voice of a woman is usually of higher pitch than that of a man, ठीक है, ये तो सबको पता है हायर पिच होती है। कुछ बच्चों अगर कंफ्यूजन हो रहा हो तो याद करना यार, अभी थोड़ी देर पहले जो था मैंने आपको स्टैंडिंग, मतलब कल की क्लास में ओपन एयर कॉलम और इसके अलावा वन एंड क्लोज वाला पढ़ाया था, जिसके अंदर इस तरह से आ रही थी frequency is equals to N V by two L. इसको चेंज करते जाते हैं V equals to lambda F की यूज से, तो आपको ये चीज पता चल जाएगी। तो जाओ उस वाली चीज को देखना, तो ये दोनों पॉइंट्स आपको डिटेल में समझ में आ जाएंगे, ठीक है। Then subjective nature of pitch and objective nature of frequency, same बात है। सब्जेक्टिव नेचर ऑफ किधर क्या सीखा था हमने वहां पर, लाउडनेस का, एंड ऑब्जेक्टिव नेचर ऑफ क्या पढ़ा था हमने, इंटेंसिटी का। वैसे ही जो है यहां पर जो है हम यहां देखने वाले हैं, देखो सेम बात बता रहा हूं यहां पे, ठीक है, एक सेकंड रुक जाओ, कहां गया तुम्हें, ये रहा subjective nature of loudness. Loudness subjective है एंड इंटेंसिटी क्या है आपकी ऑब्जेक्टिव, ठीक है, ये चीज ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ये चीज अगर याद रहेगी तो आगे वाली भी याद रहेगी। ये रहा सब्जेक्टिव नेचर ऑफ पिच, तो जैसे लाउडनेस था वहां पे, यहां पर क्या है पिच, ये सब्जेक्टिव है। वहां क्या था इंटेंसिटी, यहां पर क्या है फ्रीक्वेंसी, ठीक है, ध्यान रखना, ठीक है। लाउडनेस को एम्पलीट्यूड से रिलेट करते हैं, इंटेंसिटी को भी एम्पलीट्यूड से रिलेट करते हैं। तो पहले जो है यहां समझाया गया है लाउडनेस सब्जेक्टिव है, इंटेंसिटी आपका ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इस चीज के अंदर, आगे देखो pitch is not the same as frequency. Pitch और फ्रीक्वेंसी एग्जैक्टली सेम नहीं है। Pitch refers to the sensation as perceived by the listener. तो पिच का मतलब क्या है, सेंसेशन क्या आ रहा है आपके पास, सेम यही था लाउडनेस में भी क्या है, जो सेंसेशन आपके पास आ रहा है वो था, ठीक है। It may be different for a sound of a particular frequency to the different listener, I E pitch is subjective, ठीक है। हर एक लोग जो है अलग-अलग कह सकते हैं कि यार मेरे पास जो पिच आ रहा है वो मुझे कम लग रहा है, कुछ कह सकते हैं ज्यादा लग रहा है, because it depends on the sensitivity of the ears, ठीक है। Then on the other hand frequency is a measurable quantity, it depends on the source producing the sound. It has a definite value for a given sound which is equals to the frequency of its source, ठीक है। जो सोर्स की फ्रीक्वेंसी होती है उसी फ्रीक्वेंसी से बाकी जो मीडियम के पार्टिकल से वाइब्रेट कर रहे होते हैं, Sound भी उसी फ्रीक्वेंसी से फ्लो कर रहा होता है। It has nothing to do with the listener, so frequency is an objective quantity. Frequency क्या है, एक मेजरेबल अमाउंट है, तो उसे हम कहेंगे वो डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। चलो यहाँ तक समझ में आ गया। क्वालिटी और टिम्ब्रे, क्वालिटी क्या होती है, वेव क्वालिटी। अब देखो इतनी देर से मैं बोल रहा था वेव क्वालिटी, साइन का फंक्शन है, कोई फंक्शन कॉस का हो सकता है, कोई ट्राइंगल्स बन सकते हैं, अभी देखते हैं आगे क्या है। क्वालिटी और timbre of a sound is that characteristics which distinguish the two sounds of the same loudness, मतलब सेम उनका एम्पलीट्यूड होने वाला है, एंड सेम पिच, मतलब फ्रीक्वेंसी भी सेम होने वाला है, तो अलग क्या होगा उसका पैटर्न, देखो ध्यान से, but emitted by two different instruments. देखिए, show the wave pattern of two sounds of same loudness, ठीक है, देखते हैं जरा, इसके बाद वाले पेज पे चलते हैं। ये देखो टू डिफरेंट सोर्सेज हैं यहाँ पर, एक वेव को है ऐसी है, दूसरे वाले का एम्पलीट्यूड ये सेम एकदम, फ्रीक्वेंसी भी सेम, बट पैटर्न अलग है, ठीक है, डिफर्स इन वेव फॉर्म, ठीक है, one is a sine wave while the other is triangular wave, ठीक है। तो इनकी जो है यहाँ पर quality of musical sound depends on the wave form, तो म्यूजिकल जो, अ, होते हैं नोट्स उनकी क्वालिटी इस पर डिपेंड करती है। आगे बढ़ते हैं। Usually the sound from an instrument does not contain a note of single frequency. एक ही फ्रीक्वेंसी की नहीं होती, फ्रीक्वेंसी जो है मिक्स हो जाती है, बदलती रहती है चीजें, but it contains a combination of vibrations of different frequencies and different amplitudes. Vibration of lowest frequency and maximum amplitude is called the principal और फंडामेंटल, ठीक है। तो वाइब्रेशन ऑफ लोएस्ट फ्रीक्वेंसी, जैसे याद करो फ्रीक्वेंसी जो बताई थी मैंने V by twelve, F one F two जो है three V by twelve, फिर याद करो F three is equals to five V by twelve, ऐसे चेंज होती जा रही है, ठीक है। ये कौन सी वाली सिचुएशन थी जहाँ पर वन एंड क्लोज था, सिखाया था आपको कल की क्लास का जाके देखना। तो ये क्या होगी, ये होगी प्रिंसिपल और fundamental vibration, and the vibration of frequency integer multiple of it are called the subsidiary और सेकेंडरी वाइब्रेशंस, ठीक है। तो ये सेकेंडरी हो गए, ये टर्जरी हो गए। The subsidiary vibrations are of small amplitudes, frequency ज्यादा है बढ़ती जा रही है, उनके एम्पलीट्यूड घटते जा रहे हैं, ठीक है। The resultant vibrations obtained by the superposition of all these vibrations gives the wave form of the sound which we hear, ठीक है। तो क्या होता है, सारी की सारी वॉइसेस जो होती हैं, तबला की, ड्रम की, वायलिन की, पियानो की, they all mixes together to give a new wave that is a music note, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। Suppose with the setup of figure 7.17, first a tuning fork of, fork of frequency this is stuck and placed in front of the microphone, and next a frequency this is produced by a piano in front of the microphone. The traces obtained on the screen of CRO for the two cases are shown in the figure. देखो जरा देखते हैं कैसे होता है ये, ठीक है। एक पहले ट्यूनिंग फॉर्क हिट करके रख दिया, उसकी एक फ्रीक्वेंसी जा रही थी, फिर दूसरे वाले को हिट करके रख दिया, उसकी भी फ्रीक्वेंसी होगी। तो देखो ये मिक्स हो गए, ठीक है। ये मिक्स होने से आपको इस तरह से दिखाई दे रहा है wave form of a piano and wave form of a tuning fork, इस तरह से आपको दिख रही है, ठीक है। आगे देखते हैं, पीछे देखते हैं, इसका मतलब ये जो चीज है यहां पर हम आ गए। This sketch, this sketch shows a pure note sine curve of a single frequency produced by the tuning fork, while the sketch be of the same amplitude and the same frequency, same pitch, but it has a different waveform due to the presence of a mixture of subsidiary vibrations along with the principal vibrations. The subsidiary vibrations जो है यहाँ पे इसकी वजह से जो था पियानो का इस तरह से दिखाई दिया। पियानो के अंदर जो है इस तरह के वाइब्रेशंस आए present in the musical note that the waveform complex, it is not a sine curve. तो ये अजीब सा ऐसा कर्व बन गया, ठीक है। बट देखो म्यूजिकल नोट है तो सबसे इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि ये रिपीटेड कर्व है, रिपीटेड कर्व है। Thus the quality of musical sound depends on the number of subsidiary notes and their relative amplitudes present along with the principal note. तो बहुत सारी चीजें सब्सिडरी नोट्स पे डिपेंड करता है, प्रिंसिपल नोट्स पे डिपेंड करता है, एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करता है। That is the way quality of music can be defined. Thus the quality of a musical sound depends on the number of subsidiary notes. यहां पर क्या है, एक सब्सिडरी नोट आ गई है, ये देखो यहाँ पे, ये तो ओरिजिनल वाली तो जा ही रही थी एम्पलीट्यूड तक, एक सब्सिडरी इसके साथ मिक्स हो गई है। एंड देयर रिलेटिव एम्पलीट्यूड्स, अगर रिलेटिव एम्पलीट्यूड मान लो बहुत बड़ा हो जाता है, ऐसे हो जाता तो ये क्या हो जाता, ज्यादा लाउडनेस आ जाती, डिस्टर्बेंस बन जाता। अगर बहुत ही छोटा आ जाता है ऐसे तो ऐसा लगता है कि कुछ बज ही नहीं रहा दूसरी चीज, ठीक है। Present along with the principal note, तो प्रिंसिपल नोट जो थी वो तो ये रही, ये दूसरी वाली जो आई ये सब्सिडरी यहां पर आ गई है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, वो बात समझ में आ गई होगी। Different instruments produces different subsidiary notes. A note played on a piano has a large number of subsidiary notes, while the same note when played on a flute contains only a few subsidiary notes. Thus, we can easily distinguish between the sounds of a piano and a flute by their different waveforms, though they may be exactly the same loudness and same pitch. ठीक है, तो ऐसा हो सकता है पियानो बजा रहा है कोई एक पर्सन और दूसरा पर्सन क्या बजा रहा है, एक तो पियानो बजा रहा है, ठीक है, दूसरा क्या बजा रहा है, फ्लूट लिखा हुआ था आई गेस, फ्लूट, यस। इन दोनों का ऐसा हो सकता है कि सेम लाउडनेस हो, सेम पिच हो, but still we can distinguish between the sounds because they have different wave patterns. तो वेव पैटर्न्स जो है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। एक बार मैं देख लेता हूं तुम लोग का कितना जो है ये, ठीक है। सो यार चैप्टर समाप्त होने वाला है बिल्कुल, इतनी ही चीजें जो थी आप लोग को यहां पर बतानी थी। बिल्कुल हम लोग चैप्टर के एंडिंग में है, ठीक है, इसको समाप्त करते हैं। Recognition of sources of two sounds by their quality, तो उनकी क्वालिटी से जो है आप साउंड्स को पता कर सकते हो कि कौन सा इंस्ट्रूमेंट है। Each vibrating body has its characteristics waveform. This makes it possible for one to recognise the vibrating body even without seeing it, ठीक है। तो हर का क्या होता है, एक वेव पैटर्न होता है, वेव फॉर्म होता है। ऐसे ही देखो आपके घर में ऐसा हो सकता है कोई आपको आवाज दे, दो लोगों की फ्रीक्वेंसी सेम थी, दोनों का जो था लाउडनेस भी सेम था, but still you will be able to distinguish. Why? Because they both have different wave pattern, wave form अलग है, इसकी वजह से आप डिस्टिंग्विश कर पाते हो। You generally recognize a person by hearing his voice on telephone without seeing him. It is because the vibration produced by the vocal cord of each person have a characteristics waveform. ठीक है, तो अगर आपको मिमिक्री करनी है तो मिमिक्री करने में लाउडनेस मैच करना बहुत आसान है, फ्रीक्वेंसी मैच करना बहुत आसान है। इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि आप वेव फॉर्म या वेव पैटर्न को कॉपी कर पाते हो या नहीं, ठीक है।
which is different for different persons. Similarly, one can distinguish and recognize the sounds of two different musical instruments because of their different waveforms, even if they are of the same pitch and same loudness. Same pitch and same loudness है तब भी आप distinguish कर पाते हो because they two have different wave patterns. देखो जरा characteristics, loudness को लीड करोगे एम्पलीट्यूड से, पिच को करोगे फ्रीक्वेंसी से, timbre and quality is waveform. देखो जितनी भी हमने बात करी, हमने कहीं भी ये नहीं बोला कि एक की क्वालिटी खराब एक की क्वालिटी अच्छी है। तो ये अपने दिमाग से मिसकंसेप्शन निकाल देना। You will only say that they both have different qualities, quality अलग अलग है, ठीक है। म्यूजिक एंड नॉइज, तो म्यूजिक को कैसे डिफाइन किया गया है देखो ध्यान से यार। It is pleasant, continuous and uniform sound produced by the regular and periodic vibrations. Regular periodic vibrations होने चाहिए, सूदिंग sound होने चाहिए। For example, the sound produced by violin, piano, flute, fork are the musical sounds that sound level is usually 10 to 30 dB इसके अंदर है। नॉइज क्या है? The sound other than the musical sound are called noise. It's a sound produced by an irregular succession of disturbance and is usually a discontinuous sound. It is discordant and unpleasant to the ears. For example, the sound produced when a stone is thrown on a tin shade in a noise is a noise. Usually all the sounds of the level above 120 dB as termed as noise. ठीक है, तो ये नॉइज की और म्यूजिक की एक बात तो आप समझ गए। उसके अलावा देखो क्या होता है, ऐसा हो सकता है कि 120 डीबी के कम 100 डीबी पे भी आपको म्यूजिक लगे, बिकॉज पीरियडिक रिपीटेशन हो और एम्पलीट्यूड के फ्लक्चुएशंस कम हो। जैसे देखो ऐसा हो सकता है, जैसे मान लो 100 डीबी का कुछ बता रहा हूं, आप डिस्क के अंदर गए, डीजे के अंदर गए, वहां पर जो Sound था ऐसा प्रोड्यूस हो रहा था, ठीक है, अब यही रिपीट करते जाओ, जो भी था ये रिपीट करते जाओ, ऐसा Sound प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। It can be a music, हो सकता है ये म्यूजिक हो, बिकॉज ये जो एम्पलीट्यूड्स है ना, इनके अंदर जो था ये रिपीटेशन आ रहा था, ठीक है, और ऐसा नहीं था कि एक तो साहब बहुत छोटे थे और एक बहुत बड़ा आ गया, ठीक है। तो it can be, it can be a music also because periodic repetition है। बट देखो मान लो आप बहुत स्मॉल एम्पलीट्यूड की आवाज चल रही थी, कोई धीरे धीरे जो था गाना सुना रहा था, ठीक है, उसकी जो ऐसी थी गाने की आवाज बहुत धीरे धीरे प्यार से चल रही थी, किसी ने एक बार बीच में जोर से चिल्ला दिया, ठीक है, और ये ऐसा एक पीक आ गया यहाँ पे, it's a noise, it's a anomaly, it's a disturbance that is occurring. आप साफ साफ देख के कह सकते हो कि सर ये बीच में क्या आ गया, ये तो नॉइज है। ऐसा हो सकता है कि इसका जो लाउडनेस है, ये जो लेवल है एम्पलीट्यूड, ये इससे छोटा हो, इससे छोटा हो, बट ये क्या है, इट्स एन इरेगुलरिटी, इरेगुलेटर है, इरेगुलरिटी है, तो ये नॉइज पॉल्यूशन बन जाता है, ठीक है। तो ये म्यूजिक और नॉइज में समझाया, ये देखो यार, ये जो है म्यूजिक इस तरह से, नॉइज ये रैंडमली ऐसे चल रहा था, देखो ग्राफ का पैटर्न रिपीट ही नहीं हो रहा है, ठीक है, नॉन रिपीटिंग पैटर्न, Non repeating pattern can be considered as noise, ठीक है। The distinction between a music and a noise is not very sharp, clear cut distinction नहीं कर सकते आप, इट इज रादर सब्जेक्टिव, ठीक है। हो सकता है डीजे में अगर गए तो कोई जो बहुत पुराने लोग हैं, ओल्ड एज लोग हैं, वो बोलेंगे कि क्या शोर शराबा है। यंग जनरेशन हमारी जैसी गई तो वो बोलेंगे मजा आ गया, ठीक है। So it can be a subjective thing, ठीक है। Sound which is music to someone may be a noise to others, यही बात मैं आपको बोल रहा था। For example pop song is a music for the young generation while it may be a noise for the old age generation. तो डिपेंड करता है, तो ये सब्जेक्टिव चीज है नॉइज पॉल्यूशन, ठीक है, अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग होती है, ठीक है। बट सिंपल सी बात है, अगर जेट प्लेन निकलते रहे कान के बाजू से तो सबके लिए नॉइज पॉल्यूशन ही है वो, ठीक है। कंपैरिजन म्यूजिक एंड नॉइज के बीच का जरा देख लो, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको यहां पर दिखा रखे हैं, इनको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ध्यान रखना है। It is regular, smooth and pleasant to ears, smooth होती है, रेगुलर होती है, प्लीजेंट होती है ईयर्स को। Harsh, discordant and unpleasant to the ears. Then it is produced by the vibrations which are periodic, periodic vibration से होता है यहाँ पर। It is produced by an irregular succession of disturbance, irregular succession है, यहाँ पीरियोडिसिटी यहाँ खत्म हो जाती है नॉइज के अंदर, ठीक है। पीरियोडिक अगर नॉइज बना दी जाए तो क्या पता वो किसी को म्यूजिक लगने लग जाए, ठीक है। जस्ट इमेजिन करो दो लोग सामने आमने आमने सामने खड़े हैं और दोनों लड़ रहे हैं, चिल्ला रहे हैं और सेम ही बात बोल रहे हैं, जैसे इसने किसी को कुछ गाली दी, इसने उसको गाली दी, ठीक है, दोनों सेम फ्रीक्वेंसी से रेगुलर इंटरवल के बाद वही चीज रिपीट कर रहे हैं, है वो लड़ाई कर रहे हैं, but it can be converted into a music. Again the same thing I am saying, it is a subjective thing, ठीक है। Then all the component waves are similarly without a sudden change in their wavelength and amplitude, ठीक है। तो कोई भी वेवलेंथ एंड एम्पलीट्यूड में चेंज नहीं हो रहा होता, सारी वेव्स जो है रेगुलर पैटर्न की होती है। Then component waves changes their characteristics suddenly and they are on short duration. तो कंपोनेंट वेव्स जो आगे वाली वेव्स होती है वो सडनली चेंज हो जाती है, कुछ भी बन जाती है, ठीक है, and they are of short duration. It is 10 dB से 30 डीबी जनरली, इट इज 120 डीबी। ये एग्जांपल जेट प्लेन का लेते हुए इन्होंने दिया है। रेगुलर है, ये इरेगुलर है, बहुत सिंपल सी बात। The sound produced by the musical instruments is a music, sound produced by an aeroplane, road roller, industrial machines, they are noise, ठीक है। तो यार ये चैप्टर जो था sound का जो चैप्टर था ICSE वाले बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए 4 लेक्चर्स में part 1, part 2, part 3 and this is part 4, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूं, पार्ट 4 में हमने जनरली कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करी, ठीक है। इस वाले में हमने जनरली रेजोनेंस के बारे में बात करी। इस वाले के अंदर हमने जो था फ्री या फिर नेचुरल वाइब्रेशंस, ठीक है, या फिर डैम्ड वाइब्रेशंस, इनको डिटेल में समझा।
अगर रेजोनेंस इसमें पढ़ रहे थे तो हमने साथ साथ में यहाँ पर फोर्स्ड वाइब्रेशंस भी पढ़े थे, तभी तो रेजोनेंस वहाँ पर क्रिएट हुआ। देन इससे पहले जो था आपने यहाँ पर ट्रांसवर्स एंड लॉन्गिट्यूडनल वेव्स, और जो था generally V equals to lambda F, F equals to one by T, इन सब का आपने यहाँ पर ज्ञान लिया। इस तरह से जो था पूरा चैप्टर हमने यहाँ पर समाप्त किया, ठीक है। आई होप मजा आया होगा आप लोग को। अब देखो यार, जो 9 और 10 तारीख है, 9 और 10 तारीख के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। नाइन्थ एंड टेंथ जो अभी आ रही है मार्च में, इन दो दिन में मैं आपका इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म का रिवीजन कराऊँगा। इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म के लिए हमने ये डेज आपके लिए रखे हुए हैं। इसके जो अलावा जो मैं आपको बात बता रहा हूं, इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म ये हो गया। इसके अलावा जो है आपका कोर्स जो है रेगुलर चलता रहेगा। आपके मैं बहुत सारे मेंटी क्विजेस कराने वाला हूं, do attend the Menti quizzes, ठीक है। इसको करने से आपको बहुत अच्छी प्रैक्टिस होने वाली है। सो लेट अस होप कि आप बहुत अच्छा करेंगे जो आपका Physics का एग्जाम है, ठीक है। That's all for the day. इतनी ही सारी चीजें मैं आप लोगों के लिए लेके आया था, यही जो बातें थी मुझे आपको समझानी थी। जल्दी से जो है वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। आई होप आप लोग को मजा आया होगा। लाइक्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं बच्चों, आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है और उतने ही अच्छे वीडियो, उतने ही कंटेंट को उतने ही जोश के साथ पढ़ाने का हमारा मन जो है बिल्कुल बना रहता है। आर ए लाइव कोड को यूज करते हुए Unacademy के प्लेटफॉर्म का Subscription ले लो। अगर आप एट्थ या नाइन्थ क्लास में हो तो बहुत सुनहरी डील आप लोग के सामने है। अट्ठारह हजार नौ सौ रुपए में आप दो साल तक हमसे मेंटरशिप ले सकते हो, दो साल तक, ठीक है। आर ए लाइव कोड डालना, इससे क्या होगा, आपकी फीस टेन परसेंट रिड्यूस हो जाएगी। जो भी अमाउंट वहां आ रहा होगा उससे टेन परसेंट आपको कंसेशन मिल जाएगा, ठीक है। एंड जितने जैसे मेरे अलावा और भी जितने टीचर्स हैं जो फाउंडेशन NTSE पढ़ा रहे हैं, अगर आपको उनके कोर्स के अपडेट्स देखने हैं तो प्लीज Let's Crack Olympiad जो है इस जो चैनल है इस पे जाओ और वहाँ पर जाने के बाद जो है सब्सक्राइब कर लो चैनल को, और टीचर्स के भी अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। Till the time just subscribe the channel, do like our videos and thank you, thank you for joining the video. चलो यार बाय बाय, वापस मिलते हैं कल, आपको लाइव मिलूँगा और आपके साथ जो है नाइन्थ सीबीएसई का मेंटी क्विज भी होने वाला है, टेंथ ICSE का मेंटी क्विज भी होने वाला है ऑन सिक्स्थ ऑफ मार्च। जब तक के लिए बाय बाय।